वासकार दोस्तों मैं नीरज एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपका अपना चैनल ब्लैसिंग चैनल में वर्बल जी के विट्रिक का ये 11 पार्ट है और UGC Net Hindi के लिए 2 पार्ट है विशेश क्या है UGC Net Hindi के लिए ये वीडियो पनाई जा रही है जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जरूरी नहीं जो UGC Net Hindi में पुछा जाए वो दूसरे एक्जाम में नहीं पुछे जा सकते है उसमें भी जैसे क्विशन पूछा गया है कि कभीर के गुरू कौन थे और पिछले साल के एकजाम देख का जाते हुछ तो मतलब क्या है कि तीनों का जो स्टंडर्ड है वो अलग लग है तीनों एकजाम का स्टंडर्ड है अर्याना कल्रक्त में भी और S.S.C. में भी और U.G.C. Net का तो यह है तो मतलब क्या है ज़रूरी नहीं कि जो एक एक एकजाम में पूछे जा सकते हैं तो हम उस पर गलेम भी नहीं कर सकते हैं की कभी राम बन के चले आना परभूजी चले आना है मतलब क्या है कभी से हम कभीर लेते हैं कभी राम बन के मतलब रामानद फिर भी एक confusion आ सकती है कि रामानुजाचारिये भी तो एक संत हुए हैं राम से दो तीन संत और हुए तो हम फिर confusion हो सकते हैं तो हम कैसे याद कर सकते हैं कि कभी राम बनके कभी शाम बनके शाम मतलब नंद शाम मतलब नंद गोपाल हम कहते हैं नंद गोपाल श्याम मतलब नंद गोपाल तो यहां से हम इसको कोड कर सकते हैं कि रामानंद कभी डिके गुरू कों थे रामानंद रामानंद रफुजी चले आना अब हम आते हैं इस वीडियो में पहले कुशन पर इस वीडियो की पहले कुशन पर कि तुलसी दास की गुरू कों थे तो हम तुलसिदास के जो गुरु थे, वो थे, नर, हर्या, नननन, हमारा अन्सवर गया है, नर, हर्या, ननन तो हम यार कैसे ग्रश पर आ जाते हैं, दो तरीके से इसको हम गयात कर सकते हैं, कि एक सिपल सी लाइन बना लेते हैं कि तुलसी पर जल चढ़ाकर हर नर आनंद की अनुद्वती करता है गुरूजी तो आप देखे तुलसी तुलसी दाज को डिनोट करता है जल चढ़ाकर हर नर तो हर से हर अब हर कहां पर है नर हर यानन तो हम देखे चंदी विशेद करें हर अपर हर यानन तो उपर रह की मातरा आप देखे हर भोर सकते हैं और नर हंसे इस अनुद्वेoyu करता है गुरूजी हम मैंने लास्में इसलिए लगा तिया कि तुलसी दाज की गुरू है एक दूसरा मेथ़टर हम अप्लाई कर सकते हैं यह हम तुलसी का दाज बनकर तुसी का दास बनकर हर नर्ख आनंद की अभूती करता है गुरुजी दोनों तरीके से हम इसको इजाद कर सकते हैं कि पिंजरा कहानी किसके दोरा लिखी गई है याद रखना अच्छे ध्यान से सुनना या तो देखें वीडियो को या आप बिल्कुल भी ना देखें आधी अधूरी ना देखें क्योंकि कल ना आप कहो कि किस्वन आया था मुझे याद नहीं हुआ एक पार ध्यान से देख ल देते हैं उपेंदर नात अश्क लक्समी कांत वर्मा बाल किर्शन भट देव की नंगन खतरी तो यह जो लिखी गई थी उपेंदर नात अश्क के द्वारा लिखी गई थी तो हम इसको याद कैसे करें उस पर आ जाते हैं एक छोटी सी लाइं बना लेते हैं उप पिंजरे पिंजरा है उसमें बंद इंदर इंदर देव लगा लेते हैं इंदर देव अस्क बहाने लगे मैं तो रोने लगे इस कहानी में कहानी में मतलब मैंने जोड़ा है क्योंकि पिंजरा एक कहानी है उप पिंजरे में उपर के पिंजरे में बंद इंदर देव अस्क बहाने उपेंदर मतल इंदर उपेंदर मतल मेरा कवर इन दिवाली और होली कहानी के रस्नाकार कॉन है तो उप्शन देख लेते हैं करताप नारायन विस्र अमर्ज सिंग्ल गाठोर इलाद चंदर इलाद चंदर जोसी भारत इंदू खरिश्चंदर तो इसका जो अंस्वर है वो इलाद चंदर है तो मैंने जो पहली वीडियो में इनकी एक रसना थी याद यदि आपको याद हो यह थो तो वह क्या था मुक्ति पत्ध मैंने कैसी याद कर आधा की इलादच अंदरी जो इसका जलादपने हो ईलाद संदिलाज के वारा जोसी जी इलाद सृर आधा सिख एनध संद इलादेर ज्शन दौनाफर चंद यहां से चंद ले लिया, इलाज का मतलब इलाज की चंद इलाज के बाद जोशी जी मुक्ति पथ पर नज़र आएंगे, मतलब मुक्ति पथ किसे ने लिखिए इलाज चंदर, और हमारा अब दुबारा एक कि सुना गया कि दिवाली और होली कहानी के रसनाकार कौन है, तो हमारा अंसर है इलाज चंदर, यह भी नो ने लिखिया है, हम याद कैसे करें, इसको भी दो तरिके से हम याद कर सकते हैं, कि चंद इलाज के बाद जोशी जी दिवाली और होली मनाने जाते हैं इस कहानी में, हम इसको ऐसे याद कर सकते हैं, चंद मतलब चंदर, इलाज मतलब इलाच, इलाच अंदर और जोसी, जोसी को डिनोट करता है और दिवाली और हुली ये कहानी है तो हम ऐसे लिए कर सकते हैं कि वही चंद इलाज के बाद मुक्ति पत पर नजर आएंगे जोसी जी क्योंकि मुक्ति पत भी याद करना है मुक्ति पत है और नजर आएंगे जोसी जी और वही दिवाली और हुली मनाने जा सकते हैं इस तरह कुछ करके भी हम इसको याद कर सकते हैं दोनों रचनाएं हमें याद कर जाएगी उसके बाद आगता है कि मर्किल के रचना कार कौन है मर्किल हम याद कैसे करें उस पर आजाते हैं वैसे हम एक सिंपल सी लाइन बना लेते हैं कि वह यस पाकर मर गया किल लगने से तो मतलब क्या है वह यस मतलब वैभर कि वह यस पाकर यस यहाँ यस पाल कर डिनोट करता है यस पाल मर गया मतलब मर्किल मर्किल में मर आता है, देखो, मर और किल, मर और किल, चंदी विशेद करते हैं, तो मर किल, तो मतलब क्या है, मर गया किल लगने से, वह यस पाकर मर गया किल लगने से, मतलब यस यहां यस पाल को डिनोट करता है, उसके बाद आता है कि दो बांके के रचना कार कौन है, दो बा भगवती चरन वर्मा, हरीवंस रायवच्चन, रादा किर्शन दास, निराला जी, तो इसका जो उप्षन है वो है भगवती चरन वर्मा, याद कैसे करें उसके आजाते हैं, कि लेंग ना लेते हैं, कि भगवत गीता के पाठ में दो बागे वर्मा जी के चरन चूर रहे हैं, भगवत गीता के पाठ में दो बागे वर्मा जी के चरन चूर रहे हैं, मतलब क्या कि भगवत यहां भगवती को डिनोट करता है, के पाठ में दो बागे, दो बागे इनकी रसना है, और वर्मा जी, वर्मा यहां वर्मा को डिनोट करता है, चरन यहां भगवती चरन में से सरन ले लिया, सुने लगे, बाकी कार्थ के आता है, जैसे कि टेडा तिर्चा व्यक्ति को हम पाका बोलते हैं, ऐसे हम इसको याद कर सकते हैं, इसके बाद आता है कि अंधेरी नगरी नाटक किसके दवारा लिखा गया है, ठीप, अंधेरी नगरी किसके दवारा लिखा गया ह option देख लेते हैं कि भारतेंदू हरीश्चंदर, राम विलास सर्मा, सिव पूजन सहाई, बाल किट्सन भट तो इसको भी एक छोटी से लाइन से हम और याद कर सकते हैं वैसे उन्हें उन्हे है अंधर नगरी और वेधा सुनधर बैल वी बा इंदू कि भारत के टेंदू, भारत के तेंदू या तेंदू इस अंधेरनकरी में चंदर रोशनी में भी देख लिए हैं, भारत के तिंदू, भारत के तिंदू, भारत के तिंदू, भारत के तिंदू है, इस अंधेर नगरी में चंदर रोशनी में भी देख सकते हैं, हम ऐसे कर लेते हैं, तो यहां पर देखें, चंदर रोशनी में भी देख सकते हैं, हरी की किर्पा से ऐसे कर लेते हैं तो अब देखें हरी की किर्पा से किर्पा से तो यह ऐसे देखें कि भारत के तेंदु मतलब भारत के तेंदु भारत के तेंदु भारत के तेंदु भारत के तेंदु तेंदु इस अंधेर नगरी में मतलब अंधेर नगरी किनों ने लिखी है भा सकते हरी खिरबा मुझरब हरी चंदर ऐसे करके हम उसको याद कर सकते हैं उसके बाद आजाता है कि अमर सिंग राठोर नाटक के रचेता कौन है सुर्दास देवी दत शुक राधा चरन गोर स्वामी उसके बाद मती राम तो हमारा जो अंसर रहेगा राधा चरन गोर स्वामी रहेगा हम याद कैसे करें उस पर आजाते हैं राधा के चरन गिरकर अमर हो गए सिंग राठोर तो मतलब यहां क्या है राधा के चरन मतलब राधा चरन गिरकर अमर हो गए सिंग राठोर और अमर अमर सिंग राठोर यहां तिनों टिकोड हो जाता है इसके बाद आजाता है एक कि राधा की नल दमयंती नाटक के रचनाकार कोण है? अप्सन देख लेते हैं निर्वलां भुसं बालकिर्षन भट मती राम तो हमारा अंस्वर क्या रहेगा, बाल किर्चन भट रहेगा की बाल किर्चन नाटक में हम याद कैसे करें की बाल किर्चन नाटक में नल से दम भरकर पानी पी रहे हैं या पी रहे थे कौन किर्शन जी कर देते हैं जो दुबारा किर्शन जी बाल किर्शन नाटक में नल से दम भरकर पानी पी रहे हैं किर्शन जी हम ऐसे कर लेते हैं तो बाल किर्शन मतलब बाल किर्शन नाटक ये नाटक है नल मतलब नल दमयंती में से नल ले लिया दम मतलब दमयंती में से फिर दम ले लिया हमने पी रहे हैं किरसंजी तो मतलब क्या हमारा जो अंसर है क्या है बाल किरसंजी बट ये क्या था नल दमयंती नाटक था इनका अच्छा दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, इसके बाद, हाँ, यदि आप तो इस वीडियो के माथ्यम से आपको कुछ फाइदा हुआ हो, यदि आपको कुछ सीखने को मिला हो, कुछ नया याद करने का मिला हो, तो आप में वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर नह अजिस्लाइक भी करें ये मेरी गुजारिश है यह आपको नहीं अच्छा लगता तो दिस्लाइक करें लेकिन सिर्फ दिस्लाइक ना करें comment box में लेखे ताकि मैं ध्यान देश कुंकी कहां पर गलती रही है तो अच्छा लगता है अच्छा दोस्तों हाँ यदि आपको चैनल अच्छा लगता है तो आप मुझे subscribe भी कर सकते हैं लेकिन यदि आप subscribe करते हैं तो side में जो bell icon आता है उसको भी click करें उससे होता क्या है कि notification जो भी वीडियो में डालूँगा उसकी notification आपको आती रहेगी अच्छा दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए चैनल